नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ आप बहुत ही अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि कोई चीज़ मिस ना हो। तो चलिए आज मैं बनाऊंगी गुड़ तिल मखाना। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है और झटपट बनने वाली रेसिपी है। कभी भी आपका मीठा खाने का मन हो तो आप बना सकते हो। ये देखिए मखाना लिया है मैंने 100 ग्राम, ये तिल है और गुड़ है 200 ग्राम। तो चलिए ये देखिए कढ़ाई ले लिए, इसमें डाल दिया है घी और घी गर्म हो चुका है और मखाने को हम अच्छा भून लेंगे करारा होने तक। ये देखिए, और बहुत ही धीमी आंच पे भूनेंगे, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन मखाने को हमें अच्छा करारा करना है। ये देखिए इस तरीके से इसको थोड़ा सा और भून लेंगे अभी हम। ये देखिए मखाना भुन चुका है। तो चलिए इसे एक बर्तन में निकाल देती हूँ। अभी गैस मैंने बंद कर दी है। ये देखिए, तो चलिए फिर से वही कढ़ाई ले ली है मैंने और इसमें हम दो चम्मच डाल देंगे घी। ये देखिए दो चम्मच घी डाल दिया है और अब इसमें डाल देंगे जो हमारे पास गुड़ था। ये गुड़ बड़ा बड़ा था तो मैंने इसको चक्कू से ये देखिए बारीक कर लिया है। ये गुड़ डालने के बाद बिल्कुल कम गैस पे मैं इस गुड़ को पिघला लूँगी। ये देखिए ये धीरे धीरे पिघल रहा है गुड़। ये देखिए, तो चलिए गुड़ अच्छे से पिघल चुका है। ये देखिए, और अब इसमें डाल देंगे थोड़ा सा सौंठ पाउडर, जैसे अदरक का जो पाउडर होता है वो। आप चाहें कोई किसी और फ्लेवर का भी बना सकते हो। मैंने सौंठ यूज़ की है। और अब इसमें डाल देंगे जो हमारे पास मखाने थे वो। ये देखिए, तो चलिए इसको अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए, अब थोड़ा थोड़ा करके इसमें तिल डाल देंगे ताकि तिल सब मखानों में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, ये देखिए इस तरीके से छिड़क छिड़क के डालेंगे तिल को। तो चलिए अब मैंने गैस कर दी है बंद और अभी इसको मैं ऐसे ही चलाती रहूँगी क्योंकि अभी गुड़ गरम है। ये देखिए अभी इसको नॉन स्टॉप चलाते रहेंगे हम। ये देखिए ये मैंने एक थाली में थोड़ा सा घी लगा लिया है। ये देखिए, तो चलिए अब इसको पलट देती हूँ मैं थाली में। ये देखिए अब इसको ऐसे फैला देंगे जो कि ये ठंडे हो जाएं थोड़े से मखाने, और फिर इसको मखाने को इस तरीके से हम अलग-अलग कर देंगे ताकि ये एकदम बहुत ही करारे हो जाएंगे, ऊपर से कोटिंग हो जाएगी गुड़ की, तो ये बहुत खाने में बहुत ही अच्छे लगेंगे, एकदम करारे खस्ता बहुत अच्छे लगते हैं मखाने। ये देखिए सारे मखाने अलग-अलग कर लिए हैं मैंने। अब ये हल्के गुनगुने हैं। ये देखिए, तो चलिए मखाने तो बनके अच्छे से अलग-अलग हो गए हैं सारे। और देखिए गुड़ तिल मखाना हमारा बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, तो चलिए देखिए मैं एक डोंगे में डाल देती हूँ सारे मखाने को। ये देखिए, तो चलिए, आपको अगर मेरी रेसिपी अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा, ताकि आपके लिए ऐसे ही अच्छी अच्छी रेसिपी मैं लाती रहूँ।